आज मैं आपको टैब की सेटिंग बताऊँगा। वैसे तो आप Ms Word में टैब की प्रेस करते ही रहते हैं, ठीक है? तो टैब की का Ms Word में क्या यूज़ है जिससे कि आपका काम बड़ी तेज़ी से हो जाए और एक परफेक्ट स्पेस आप कैसे जनरेट करें। टैब की कौन सी होती है जरा मैं आपको दिखा देता हूँ। ऑनलाइन कीबोर्ड ले लेते हैं हम। ऑन स्क्रीन कीबोर्ड ले लिया मैंने, आ, दिखाता हूँ मैं आपको टैब की कौन सी होती है। तो ये वाली टैब की होती है जो व्हाइट कलर की दिख रही है, ये टैब की होती है। इसको किस तरीके से यूज़ करते हैं थोड़ा सा देखते हैं। चलिए तो मैं इसको हटाता हूँ, सिंपल पेज ले लेते हैं हम। देखिए मैंने सिंपल, अगर मैंने कोई नेम लिखा, एन ए एम ई नेम लिखा और मैं टैब की प्रेस कर रहा हूँ, एक दो, दो बार टैब की। अब मैं यहाँ लिख सकता हूँ फादर्स नेम, ठीक है। तो एक तो तरीका ये है कि आप इस तरीके से स्पेस को जनरेट कर लें टैब की प्रेस करके। और दूसरा तरीका क्या है, बड़ा ही सिंपल तरीका मैं बता रहा हूं। पहले आप टैब की को सेट कर लें। तो टैब की को सेट करने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना, सिंपल सा अपना माउस लेके जाना है और माउस को जहां जहां आप सेट करना चाहते हैं, सपोज मैं टू पर करना चाहता हूं एक, और एक फाइव पर करना चाहता हूं, देन एक और कर देते हैं, एक मैं एट पर करना चाहता हूं। ये तीन चीजें मैं सेट करना चाहता हूं यहाँ पर। तो मुझे कुछ नहीं करना, सिंपल जाकर टू पर क्लिक करना है। ये लीजिए मैंने टू पर क्लिक कर दिया तो देखिए एल का एक शेप आ गई है, फिर फोर पर कर दिया और एक सेवन पर कर दिया। तो मुझे इतना स्पेस चाहिए था अलग अलग, सिंपल वे में मैंने कर दिया। तो ये तीन आप देख सकते हैं, तीन एल मेरे बन चुके हैं। ये देखिए अब मैं लिखना शुरू करता हूं तो देखिए कितनी आसानी से ये मेरे टैब पर वर्क करेगा। तो सिंपल मैंने लिखा सीरियल नंबर, टैब की प्रेस की, देखिए वहीं पर जंप आ गया, टू के पास आ गया। यहाँ पर मैंने लिखा नेम, फिर टैब की प्रेस की, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ सैलरी, ठीक है। और फिर यहाँ पर मैं कुछ एक्स्ट्रा डाल देता हूँ या पोजीशन डाल देता हूँ, पोजीशन। तो इस तरीके से आप टैब की को यूज कर सकते हैं। अब देखिए मैं जरा एंटर करता हूँ, एंटर किया, एंटर करने के बाद जैसे मैंने वन लिखा, नेम मैंने डाल दिया, अपना ही नाम डाल देता हूँ राकेश, सैलरी डाल देता हूँ फोर्टी थाउजेंड, पोजीशन डाल देता हूँ टीचर या ट्रेनर, ठीक है। ऐसे ही सेकंड टैब की आ, नाम डाल देता हूँ सिर्फ, इसकी सैलरी डाल देता हूँ थर्टी थाउजेंड, देन इसको डाल देता हूँ टीचर, तो इस तरीके से आप Tab की को देखिए, एक पूरा अलाइनमेंट आ रहा है आपके सामने। एक पर्टिकुलर अलाइनमेंट आ रहा है। यहाँ पर देखिए, ये पर्टिकुलर एक अलाइनमेंट आपके सामने आ रहा है। जितना जितना स्पेस आपको चाहिए था ऑटोमेटिकली आपके सामने प्रेजेंट हो रहा है। अब इसका एक और यूज़ है कि आप इस पर टेबल बना सकते हैं बड़ी आसानी से। तो चलिए टेबल भी देखते हैं किस तरीके से बनाते हैं। आपने सिंपल इसको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आप Insert मेन्यू बार पे आए। जैसे आप टेबल बनाते हैं Insert मेन्यू बार पे आके, then table पर क्लिक करें। और देखिए टेबल पर जब आप आते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है convert text to table. I repeat, convert text to table. आप इसको क्लिक करें। क्लिक करने के बाद जैसे ही आपने क्लिक किया, आपके पास यहाँ पर Tab का ऑप्शन है। आप इस Tab को क्लिक कर दें। क्लिक करने के बाद जस्ट आपने ओके करना है। तो आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे तरीके से ये टेबल बन चुकी है मेरी, और जो भी डाटा मैंने Insert कराया था वो बड़ी ही आसानी से टेबल के अंदर आ चुका है। तो ये आपका एक तरीका है Tab को सेट करने का, Tab को पर्टिकुलर तरीके से लेकर आने का। तो ये था आपका एक तरीका। अब सेकंड तरीके की तरफ़ चलते हैं हम। नेक्स्ट मैं कर लेता हूँ, नेक्स्ट शीट ले लेता हूँ। इसमें आपने फिर से Tab की को ही यूज करना है और उसके अंदर की चीजों को देखना है किस तरीके से यूज करते हैं। चलिए थोड़ा सा देखते हैं। कई बार आपको लगता है कि सर मैंने यहाँ पर चैप्टर लिखा, चैप्टर वन, ये कितने पेज नंबर पे है, मैं क्या करता हूँ फिर डॉट डालना शुरू करता हूँ यहाँ से, ठीक है। फिर मैं पेज नंबर टेन पे लिख देता हूँ उसको, फिर एंटर करता हूँ, फिर से चैप्टर लिखता हूँ सेकंड, फिर से डॉट डालता हूँ और इसको पेज नंबर ट्वेंटी वन पे कर देता हूँ। तो ये थोड़ा सा लेंथी प्रोसेस हो जाता है। अब Tab की की हेल्प से हम देखो कितनी जल्दी इसको और बड़ी ही आसानी से बना लेंगे। चलिए करते हैं। तो सबसे पहली चीज हम अपने Tab सेट कर लेते हैं। तो Tab सेट करने के लिए आपको मैंने बता ही रखा है, सिर्फ आपने जस्ट क्लिक करना है। तो पहला Tab ये आपने क्लिक कर दिया, नाइन पर मैंने क्लिक कर दिया है। अब मैं यहाँ पर लिख, और यहाँ पर आप क्लिक कर कर जैसे डबल क्लिक करेंगे आपकी सेटिंग आ जाएगी। नाइन को आपने सेलेक्ट किया, नाइन को सिलेक्ट करने के बाद आपके पास यहाँ पर एक पोर्शन है, सेकंड थर्ड डॉट्स जो भी आपको चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर डॉट्स के लिए थ्री पर क्लिक कर देता हूँ, ये वाला पैटर्न मुझे चाहिए, और सेट कर लेता हूँ, then okay कर देता हूँ। ओके करने के बाद चलिए मैं लिखता हूँ, यहाँ पर मैंने लिखा सीरियल नंबर, सॉरी चैप्टर वन लिख देते हैं हम, चैप्टर वन, और Tab की प्रेस करिए, देखिए ऑटोमेटिकली आ गया। Tab की प्रेस करते ही ऑटोमेटिकली मैंने लिख दिया इसमें से 10 से 20 तक है ये पेजेस।
पेज। अब फिर मैंने फिर से लिखा चैप्टर सेकंड, टैब की अगेन प्रेस करी, देखिए फिर से आ गया। ठीक है, यहाँ पर मैंने लिख दिया ये 20 से 30 तक है। तो इस तरीके से आप दूसरा यूज कर सकते हैं इस टाइप का टैब की से। तो ये भी आप एक परफेक्ट तरीके से कर सकते हैं, टाइम बचा सकते हैं। चलिए अब तीसरा यूज देखते हैं। अब नेक्स्ट की जब बात कर रहे हैं तो इसमें हम अगेन टैब ही सेट कर लेते हैं। तो मैं एक टैब सेट करता हूँ फोर पर, जस्ट मैंने क्लिक किया, फोर पर एक टैब सेट हो गया है और इसकी डबल क्लिक करके यहाँ पर मैं जो यूज करने जा रहा हूँ वो करने जा रहा हूँ बार्स को, यानी ये मेरा बार्स है तो इसको यूज कर रहा हूँ। देखिए ये किस तरीके से यूज होता है। तो मैंने फोर को क्लिक किया और बार्स पर क्लिक किया, देन ओके, या सेट कर दें पहले आप, देन ओके. ठीक है, तो ये देखिए एक लाइन आपके सामने प्रेजेंट हो गई है। यहाँ पर एक लाइन आपको दिख रही होगी। चलिए इसका यूज देखते हैं किस तरीके से होता है। सिंपल मैंने यहाँ पर लिखना शुरू किया, मैंने यहाँ लिखा नेम, देन टैब प्रेस किया। ठीक है, ये देखिए टैब मेरा यहाँ पर आ गया। फिर लाइन यहाँ पर मैंने इसको डाल दिया सैलरी। ठीक है, देन एंटर, फिर से नीचे यहाँ पर लिखा रवि। ठीक है, और ये लाइन मेरी ऑटोमेटिकली चलती रहेगी। तो यहाँ पर मैंने सैलरी डाल दी टेन के या ट्वेल्व के, देखिए लाइन ऑटोमेटिकली हरीश। ठीक है, और यहाँ पर अगेन, तो जो ये लाइन आ रही है ये ऑटोमेटिकली चलती रहेगी, ये सेपरेट बनाती रहेगी आपके डाटा को। तो इस तरीके से आप बार्स का यूज कर सकते हैं टैब के अंदर। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हम टैब का क्या यूज करते हैं। अगेन हम टैब सेट करते हैं, तो मैंने ये टू पर एक टैब सेट कर लिया है और इस पर डबल क्लिक करते हैं। तो देखिए यहाँ पर कुछ ऑप्शंस आ रहे हैं आपके लेफ्ट राइट अलाइनमेंट के लिए। तो आप यहाँ पर ये अलाइनमेंट को सेट कर सकते हैं लेफ्ट राइट या सेंटर, सिर्फ आपने जस्ट जाकर क्लिक करना है। फिलहाल जो मैं कर रहा हूँ मैं डेसिमल को यूज कर रहा हूँ, तो मैंने डेसिमल को क्लिक किया और ये मुझे सेकंड पोजीशन पर ही चाहिए, then okay, decimal then set और ओके कर दिया। ठीक है, अब देखिए मैंने आ, सिंपल लिखा यहाँ पर, यहाँ पर लिखा मैंने सैलरी, टैब प्रेस किया, यहाँ पर मैं डेसिमल वैल्यू लिख सकता हूँ इस टाइप से। ठीक है, हरीश या अमाउंट, ठीक है, टैब प्रेस किया, फिर से यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ three four dot zero three. तो ये मैं आपका जो डेसिमल टाइप्स है वो लिख सकता हूँ, twenty point zero zero, three four, four point zero zero. तो डेसिमल का यूज ये है कि किस तरीके से आप लिख सकते हैं। इसमें कितनी भी रकम लिखें, सपोज मैंने यहाँ पर कुछ और लिख दिया तो भी वो डेसिमल में रहेगी। तो इस तरीके से भी आप यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट एक और देखते हैं। अब आती है कि सर अगर मुझे ये क्लियर करना हो या हटाना हो तो कैसे होगा, तो आप इस पर डबल क्लिक करिए और आपके पास क्लियर का ऑप्शन है। देखिए क्लियर या क्लियर ऑल, आप एक भी कर सकते हैं और इससे ज्यादा भी कर सकते हैं। तो मैंने क्लियर ऑल पर क्लिक कर देता हूँ। अगेन एक बार सेटिंग खोलता हूँ, इसको क्लिक किया, ये क्लियर ऑल, then okay. कई बार हमें अपने अकॉर्डिंग मार्जिन बनाना होता है कि भैया आपने यहाँ टू पॉइंट या समथिंग नहीं करना, आपने अलग तरीके से करना है। तो आप कैसे करेंगे, पैराग्राफ पे पहले क्लिक करते हैं, लाइन ये आपका इंडेंट आ चुका है, इंडेंट अलाइनमेंट वगैरह कर सकते हैं आप, लाइन पैराग्राफ्स इसमें भी देख सकते हैं। चलिए फिलहाल जो हम बात कर रहे थे कि हमें स्पेसिंग, तो यहाँ पर अगर आपने क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद ये टैब आ चुका है आपका। ठीक है, टैब में यहाँ पर स्टॉप टैब, आप जब बात कर रहे हैं स्टॉप टैब की कि कहाँ पर आपने कितना मार्जिन रखना है, तो यहाँ से ये मार्जिन आप कम ज्यादा अपने अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। ठीक है, तो आप सपोज आपने यहाँ पर कुछ सेट कर लिया इस टाइप का, या फिर आप चाहें तो दूसरी पोजीशन से यहाँ से भी, अभी थ्री सेंटीमीटर है, आप चाहें तो उसको चेंज कर दें अपने अकॉर्डिंग कुछ भी। नीचे मैंने इसको कर दिया फाइव, फाइव करके एंटर कर दिया। ठीक है, तो देखिए अगर आप देखेंगे कि पहले मेरा जो तीन पर था अब एक पांच पर गया। तो इस तरीके से आप मैनुअल तरीके से भी अपना टैब सेट कर सकते हैं। तो ये टैब सेट हो गया आपका। अब टैब का और क्या यूज है ये भी देखते हैं। सपोज मैंने आ, कुछ लिखा, मैंने डाला वन पॉइंट, ठीक है, यहां पर मैंने बोला कि मुझे चैप्टर वन चाहिए, चैप्टर, ठीक है, देन एंटर किया तो ये नंबर टू आ रहा है। टैब प्रेस करोगे कुछ नहीं आ रहा। चलिए अब हटाते हैं इसको। यहां से आप चैप्टर लिखिए और सिंपल वे में आपका जो न्यूमेरिकल फॉर्मेट है इसको यूज कीजिए। आप यहां पर क्लिक करें और यहां से वन ले लें, क्लियर, और एंटर करेंगे तो सेकंड आ जाएगा, बट आपको सेकंड नहीं चाहिए, आपको हेडिंग्स लिखनी है, तो आप टैब की प्रेस कर दें। अब आपने टैब की प्रेस की, यहां आप लिख सकते हैं हेडिंग वन, ठीक है, आप जैसे एंटर करेंगे, फिर से बी आ गया, नहीं आपको इसके भी आगे जाना है तो फिर टैब की प्रेस करें। ठीक है, अब यहाँ पर लिख दें आप सब हेडिंग तो इस तरीके से आप सब हेडिंग कर सकते हैं। आप जैसे ही एंटर करेंगे, फिर से आप वहीं पर आ गए। ठीक है, इसमें आप क्या करें, शिफ्ट के साथ टैब प्रेस करें, ताकि आप बैक जा सकें। तो शिफ्ट के साथ आपने टैब प्रेस किया, बी में कुछ लिखना है आपने, सपोज़ आपने लिखना है हेडिंग टू, एंटर किया, बी की सब हेडिंग कुछ नहीं है, इसके बाद अगर कुछ लिखना है सब हेडिंग तो टैब प्रेस कर दें, सिंपल, यहाँ पर आ गया हेडिंग सब हेडिंग, ठीक है, तो ये सब हेडिंग लिख दिया मैंने, एंटर किया, शिफ्ट के साथ टैब किया, शिफ्ट के साथ टैब ध्यान रखना, सी है, सी नहीं चाहिए मुझे, टू चाहिए, तो सेकंड टू आ गया। तो इस तरीके से आप टोटली टैब का यूज़ कर सकते हैं। टैब का यूज़ करके आप एक पर्टिकुलर अलाइनमेंट अपने काम को बहुत तेज़ी से वर्क में लेके आ सकते हैं। टैब सेट करना बता दिया मैंने आपको कि किस तरीके से आप टैब सेट कर सकते हैं बाय माउस। कई बार क्वेश्चन हमारा जनरेट होता है कि सर टैब की सेटिंग हम ओपन कैसे करें। आपने तो माउस से बता दिया, अगर मुझे मैनुअली करनी हो तो कहाँ पर किस विंडो को मैं फाइंड आउट करूँ, तो उसके लिए आप यहाँ पर जाएँ पैराग्राफ के फॉर्मेट, आप सिंपल पैराग्राफ के फॉर्मेट पर क्लिक करें, इस कॉर्नर पे आपने क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इंडेंट और लाइन स्पेसिंग वगैरह आएगा, ठीक है, पहले ही मैं दिखा रहा था, तो ये दिखाई देगा। आपने कुछ नहीं करना, यहाँ पर आपको टैब का भी ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ये रहा टैब। आप जैसे ही टैब पर क्लिक करेंगे, आपने टैब पर क्लिक किया, क्लिक करते ही देखिए ये विंडो आ गया। अब आपने कितना मार्जिन रखना है, पॉइंट फाइव तो ऑटोमेटिकली होता है, बाय डिफ़ॉल्ट होता है पॉइंट फाइव। आप यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग 2.6 आप कर दें और सिर्फ आपने सेट करना है, ठीक है, ओके करना है। तो देखिए 2.6 पर आपका ऑटोमेटिकली टैब सेट हो गया। तो ये थी आपकी आज कंप्लीट टैब की सेटिंग। क्या आप Ms Word में टैब की सेटिंग किस टाइप से करेंगे, काफी यूजफुल है ये सारी चीजें, तो जरा करके देखिए।